जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। देखिए, अगर हम लोग पावर हाउस की बात करें तो हर घर में एक मुखिया होता है। उस मुखिया की जिम्मेदारी होती है घर को चलाना, घर की सारी ज़रूरतों को पूरा करना, सभी कुछ उसके अंडर में होता है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, पड़ाव बढ़ते हैं, उस मुखिया के जो बच्चे होते हैं उनके हाथ में पावर सेंटर आ जाता है, पावर हाउस आ जाता है। डिसीजन मेकिंग भले ही वो मुखिया करता है, लेकिन कहीं ना कहीं चीज़ों को चलाने की जो जिम्मेदारी रहती है वो आ जाती है उन बच्चों के ऊपर, और ये लूप फिर चलता रहता है। धीरे धीरे उनकी जिम्मेदारियाँ बढ़ती हैं, फिर वो मुखिया बनते हैं और सब चीज़ें होती रहती हैं। कल का भारत और England का मैच देखने के बाद कहीं ना कहीं मुझे वही सारी चीज़ें ध्यान आती हुई दिखाई दी, क्योंकि अगर आप इस समय भारत की स्थिति को देखेंगे तो एक समय था जब जो भारत का टॉप ऑर्डर था, मतलब हम ज़्यादा पुरानी बात नहीं कर रहे हैं, 2019 के वर्ल्ड कप तक की भी अगर हम बात कर लें तो भारत का टॉप ऑर्डर के तीन खिलाड़ी, मतलब Rohit Sharma, शिखर धवन और Virat Kohli, ये तीनों भारत के लगभग 60% रन बनाया करते थे और हर 3 से 4 मैच में इन तीनों में से कोई एक ना एक तो बड़ी पारी खेलता ही था। मतलब India के मिडिल ऑर्डर को टेस्ट ही नहीं किया जा रहा था, ये कंडीशन आ गई थी। बहुत अच्छी कंडीशन थी क्योंकि भारत को हमेशा ही एक बड़ी और बड़ी ओपनिंग या फिर यूं कहें अच्छी शुरुआत मिलती थी। लेकिन हालिया कुछ दिनों की अगर हम बात करें तो भारत का प्रदर्शन ज़रूर अच्छा रहा है, लेकिन जो परफॉर्मेंस निकल कर सामने आई है वो मिक्स्ड परफॉर्मेंस निकल कर सामने आई। मतलब कभी टॉप ऑर्डर परफॉर्म कर रहा है, कभी मिडिल ऑर्डर कर रहा है। लेकिन अब हाल के दिनों में अगर हम बात करें या हम स्पेसिफिकली England के दौरे की बात करें तो चाहे टेस्ट मैच हो, टी ट्वेंटी हो या वनडे हो, जो भारत का मिडिल ऑर्डर है वो एक नए ही रूप में निकल कर सामने आया है। भारत का मिडिल ऑर्डर जो कि कभी युवराज सिंह, सुरेश रैना और महेंद्र सिंह धोनी से भरा हुआ था, आज की डेट में वहां पर नए खिलाड़ी आ चुके हैं और इन नए खिलाड़ियों की टेस्टिंग हुई है England में जाकर। कल के मैच में Rishabh Pant और Hardik Pandya की पारी को देखने के बाद जो पाकिस्तान में युवराज और धोनी किया करते थे, कहीं ना कहीं उसकी भी याद आ गई। जिस तरीके से टीम का स्कोर 80 के नीचे ही 4 विकेट गिर चुके थे और उसके बाद इन दोनों ने पूरी टीम को संभाला, एक ऐसी पोजीशन में पहुंचाया कि भाई Team India जीत की सोच सके। साथ ही साथ हार्दिक का प्रदर्शन, मतलब बल्ले को तो छोड़ दीजिए, उन्होंने गेंदबाजी में भी कमाल करके दिखाया। और उसके बाद Rishabh Pant ने अपने ही चिरपरिचित अंदाज से बिल्कुल अपोजिट जाकर पारी खेली और रन बनाए और आखिर में तो फिर चौकों की झड़ी लगाकर टीम को जीत दिला दी। तो कहीं ना कहीं ये बताने के लिए काफ़ी है कि अब जो पावर हाउस है, पावर सेंटर है जो भारतीय क्रिकेट टीम का, वो टॉप ऑर्डर से हट के कहीं ना कहीं भारतीय मिडिल ऑर्डर पर आ चुका है। और साथ ही साथ ये दोनों खिलाड़ी जो कि अपनी अपनी, मतलब Rishabh Pant और Hardik Pandya जो कि अपनी अपनी आईपीएल टीम के कप्तान भी हैं, दोनों ही अब ये खुलकर दावेदारी ठोक रहे हैं कि भाई हम भारतीय टीम का अब एक अहम हिस्सा बन चुके हैं। जिस तरह भारतीय मिडिल क्लास का एक देश माना जाता है, ठीक उसी तरह अब Team India भी मिडिल क्लास ऑर्डर की टीम बनती जा रही है। फॉर्मेट चाहे टेस्ट हो, वनडे हो या टी ट्वेंटी, अब लगता है कि 2 से 3 विकेट गिरने के बाद ही हमारी असली बैटिंग शुरू होगी। England दौरे पर तीनों फॉर्मेटों को मिलाकर हुए 7 मुकाबलों में कम से कम 5 बार हमें इससे जुड़े संकेत मिले। इससे पहले ऑस्ट्रेलियाई दौरे और घरेलू सीरीज के मुकाबले में भी ऐसा ही हुआ। कुल मिलाकर कहा जाने लगा है कि भाई भले ही पब्लिक परसेप्शन और सोशल मीडिया में Virat Kohli और Rohit Sharma मौजूदा दौर के सबसे बड़े क्रिकेटिंग स्टार्स बने हों, लेकिन ग्राउंड पर तस्वीर अब बदल रही है। Rishabh Pant और Hardik Pandya का जमाना आ चुका है। तो चलिए आज इसी बारे में जरा बात कर लेते हैं। बात की शुरुआत करें हम साल 2019 तक के परफॉर्मेंस के लिहाज से, तो भारत का पावर सेंटर टॉप ऑर्डर बल्लेबाजों के पास रहता था। वनडे हो चाहे टी ट्वेंटी, Rohit Sharma और शिखर धवन की जोड़ी इसमें होती थी और नंबर 3 पर Virat Kohli आते थे। भारत के करीब 60% मैचों में इन तीनों में से कोई ना कोई बड़ी पारी जरूर खेलता था।
लेकिन 2020 की शुरुआत से कंडीशंस बदल गई। वनडे क्रिकेट में भारत के टॉप थ्री पोजीशन पर 11 खिलाड़ी अब तक आजमाए गए। इनमें Virat Kohli, Rohit Sharma और धवन भी शामिल। इस दौरान भारत की ओर से 24 वनडे मैचों में टॉप थ्री की ओर से मात्र एक शतक आया है। वनडे में इस दौरान इससे ज़्यादा शतक तो अमेरिका ने चार, यूएई ने पाँच और ओमान की टीम ने सात शतक लगा दी। मतलब इस मामले में पाकिस्तान सबसे आगे है। पाक के टॉप थ्री बल्लेबाजों ने 2020 से अब तक खेले गए 15 मैचों में 10 शतक जमा दिए। इस साल अक्टूबर नवंबर में ऑस्ट्रेलिया में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होना है और इस फॉर्मेट में भी हमारे टॉप थ्री ने बहुत अच्छा खेल नहीं दिखाया है। एक जनवरी 2020 से अब तक भारत ने Rohit, विराट और धवन सहित कुल 15 बल्लेबाजों को टॉप थ्री पोजीशन पर आजमाया है। इनमें से 33 की औसत से इन लोगों ने रन बनाए हैं। वहीं पाकिस्तान के टॉप थ्री बल्लेबाजों ने इस दौरान 40 के औसत से रन बनाए हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि विराट, धवन और Rohit जैसे सूरमाओं के फ्लॉप होने के बावजूद Team India ज्यादातर मैच जीत रही है। बल्लेबाजी में इन फ्लॉप सितारों के बदले एक्स्ट्रा लोड हमारे मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज उठा रहे हैं। एक जनवरी 2020 से अब तक 24 वनडे मैचों में भारत के नंबर चार से लेकर नंबर सात के बल्लेबाजों ने कुल मिलाकर चवालीस के औसत से रन बनाए, दुनिया में सबसे बेहतर। इस दौरान बल्लेबाजों की ओर से चार शतक भी बने। इससे ज्यादा शतक पांच सिर्फ न्यूजीलैंड के नंबर चार से सात तक के बल्लेबाजों ने बनाए। टी ट्वेंटी में भी यही हालात है। हमारे चार से सात तक के बल्लेबाजों ने 2020 से अब तक तिरतालीस मैचों में इकतीस के एवरेज रन बनाए, दुनिया में सबसे बेहतर है। स्ट्राइक रेट भी 140 का रखा है और ये England के लगभग बराबर ही है और दुनिया के बाकी अन्य देशों के नंबर चार से नंबर सात की तुलना में कहीं ज़्यादा है। Rishabh Pant की बात करें तो पिछले एक साल से तीनों फॉर्मेटों को मिलाकर Team India की बेस्ट बल्लेबाज यही साबित हुए हैं। England के इस दौरे की शुरुआत उन्होंने बर्मिंघम टेस्ट में शतक बनाकर करी और समापन manchester वनडे में तूफानी शतकीय पारी खेलकर करी। पंत ने एक जुलाई 2021 से अब तक करीब 36 इंटरनेशनल मैचों में बारह सत्ताईस रन बनाए, इसमें तीन शतक भी शामिल हैं। वहीं Rohit Sharma ने उनतीस मैचों में ग्यारह सौ चवालीस रन बनाकर दूसरे नंबर पर मौजूद हैं, लेकिन उन्होंने पिछले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से अब तक कोई खास कमाल नहीं दिखाया। वहीं Virat Kohli ने सत्ताईस मैचों में मात्र साढ़े आठ सौ रन बनाए, इसमें सात अर्धशतक जरूर शामिल हैं, लेकिन शतक एक भी नहीं। अब शतक तो एक साल की छोड़ दीजिए, करीब पिछले तीन साल से नहीं आया है। वहीं Hardik Pandya, Hardik Pandya की जितनी बात करी जाए कम है, क्योंकि फिटनेस के कारण अभी वो टेस्ट नहीं खेल रहे हैं, लेकिन पिछले एक साल में उन्होंने 21 मैचों में 415 रन बनाए, साथ ही उन्होंने 15 विकेट भी झटके हैं। पंड्या भारत के इकलौते ऐसे ऑलराउंडर भी बन गए जिन्होंने तीनों फॉर्मेट में एक ही मैच में 50 रन की पारी भी खेली है और साथ ही साथ चार विकेट भी लिए हैं। पंत और पंड्या दोनों ही आईपीएल टीमों के कप्तान भी हैं। पंड्या ने अपनी पहली ही कोशिश में सबसे बड़ी बात तो यह कि आईपीएल का खिताब भी जीत लिया और अपनी लीडरशिप की दावेदारी भी ठोक मारी। दूसरी ओर Rohit Sharma पैंतीस साल के हो चुके हैं, जबकि Virat Kohli भी नवंबर में चौंतीस के हो जाएंगे, यानी कि दोनों अपने अपने करियर के कुछ आखिरी सालों में हैं। अगर इन्होंने अगले दो से तीन महीनों में अगर इन दोनों ने अपना खोया हुआ रुतबा वापस हासिल नहीं तो पंत और हार्दिक जैसे खिलाड़ी ना सिर्फ ग्राउंड पर बल्कि पब्लिक परसेप्शन और सोशल मीडिया में भी इनके ऊपर भारी पड़ने लगेंगे और कहीं ना कहीं यही बात इन दोनों के लिए घातक सिद्ध होगी। क्योंकि देखिए, आखिर में सबको मैटर यही चीज़ करती है कि Team India कैसा परफॉर्म कर रही है। ये एक टीम स्पोर्ट है, इंडिविजुअल स्पोर्ट नहीं है। तो आपको एक टीम के लिहाज से सोचना होता है कि हर एक खिलाड़ी अपना क्या कंट्रीब्यूशन दे रहा है, और अगर खिलाड़ी कंट्रीब्यूशन सही तरीके से नहीं दे पा रहे हैं तो कहीं ना कहीं यहाँ पर आपको सोचना पड़ेगा कि भाई क्या हम सही खिलाड़ी के ऊपर दाव लगा रहे हैं या हम कहीं कहीं गलत खिलाड़ी के ऊपर तो दाव नहीं लगा रहे। क्योंकि भारतीय टीम के पास अभी बेंच स्ट्रेंथ जो है वो इतनी मजबूत है कि Virat Kohli और Rohit Sharma जैसे खिलाड़ी जो कि आजकल आराम लेने के लिए मशहूर हो चुके हैं, जब आराम भी ले लेते हैं तो Team India को खासा फर्क नहीं पड़ता। अभी आयरलैंड से जो हमारे मैच हुआ आप उसको ही देख लीजिए, उसमें कोई भी भारतीय का बड़ा खिलाड़ी नहीं था। Hardik Pandya ने उस टीम को लीड किया था और उन दोनों ही मैचों में भले ही वो आयरलैंड थी लेकिन वो Team India जो थी वो भी भारत की दोयम दर्जे की टीम थी। उसने जिस तरीके से प्रदर्शन किया, जिस मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को हैंडल किया, वो साफ तौर पर दिखाने के लिए काफ़ी है कि किस तरीके से अब Team India अपने आप में इवॉल्व हो रही है, बेंच स्ट्रेंथ को मजबूत कर रही है और साथ ही साथ चीज़ों को आगे पॉजिटिव वे में ले जाने के लिए कहीं ना कहीं तैयार भी है। अगर इन चीज़ों को हम लोग पॉजिटिव वे में लेंगे तो बात यह है कि हम लोग बेंच स्ट्रेंथ को मजबूत कर रहे हैं। लेकिन बात यहाँ पर यह है कि भारत के जो सूरमा हैं, जो बड़े खिलाड़ी हैं, जिन्होंने नाम कमाया है और पब्लिक का प्यार भी जीता है, अब शायद वो परफॉर्म नहीं करेंगे तो उनसे सवाल ज़रूर पूछे जाएंगे, क्योंकि अब वो वक्त बीत चुका है जब आपका नाम ही आपके लिए काफ़ी होता था। आज की डेट में इतने खिलाड़ी दरवाज़ा खटखटा रहे हैं कि आपको खेलना ही होगा और अगर आप अच्छा नहीं खेल दिखाते हो तो कहीं ना कहीं ये परेशानी सिर्फ और सिर्फ आपके लिए बढ़ेगी और किसी के लिए भी नहीं। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। यदि आप लोगों को कुछ कहना है तो आप comment सेक्शन में जाकर अपनी बात लिख सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।